दोस्तों, हमारी आज की इस वीडियो का टॉपिक रहेगा the school for scandal. इस कॉमेडी ऑफ मैनर्स को लिखा है R.B Sheridan ने, जिनका पूरा नाम है रिचर्ड ब्रिंसली शेरिडन। दोस्तों, स्कैंडल का मतलब होता है अफवाह फैलाना। दोस्तों, इस कॉमेडी को पहली बार परफॉर्म किया गया था लंदन के ड्रूरी लेन थिएटर में एट्थ ऑफ मई 1777 को यूनाइटेड किंगडम में। ओरिजिनली इसको इंग्लिश लैंग्वेज में लिखा गया था और इसकी सेटिंग रखी गई थी लंदन में। दोस्तों, इस कॉमेडी की शुरुआत होती है लेडी स्नियरवेल के ड्रेसिंग रूम से। ये लेडी स्नियरवेल अपने टाउन के कुछ लोगों के साथ बैठकर बड़ी ही शिद्दत से अफवाह फैला रही हैं। दोस्तों, मैं आपको बता दूं कि ये लेडी स्नियरवेल एक विडो वेल्थी वुमन है, यानी कि ये विधवा हो चुकी हैं, लेकिन इनके पास पैसे की कोई कमी नहीं है। इन्होंने एक आदमी को हायर कर रखा है जिसका नाम है स्नेक। ये स्नेक लेडी स्नियरवेल के लिए लेटर्स यानी कि अफवाहों की पर्चियां तैयार करता है ताकि फेक स्टोरीज के जरिए किसी के भी बारे में अफवाह फैलाई जा सके और फिर टाउन में उसके बारे में गॉसिप्स हो और उसका मजाक बनाया जाए। अभी ये सभी लोग मिलकर चार्ल्स सरफेस नाम के एक बंदे के बारे में अफवाह फैला रहे हैं। दोस्तों, इस चार्ल्स सरफेस की शादी होने वाली है मारिया नाम की एक लड़की से, क्योंकि मारिया और चार्ल्स दोनों एक दूसरे को पसंद करते हैं, लेकिन लेडी स्नियरवेल ये नहीं चाहती, क्योंकि लेडी स्नियरवेल खुद चार्ल्स सरफेस को पसंद करती हैं। इसीलिए लेडी स्नियरवेल चार्ल्स सरफेस के बड़े भाई जोसेफ सरफेस के साथ मिलकर एक साजिश रच रही हैं। दोस्तों, ये चार्ल्स का बड़ा भाई जोसेफ हमेशा अच्छा बनने का दिखावा करता है, लेकिन असल में ये एक ढोंगी, झूठा और लालची किस्म का आदमी है और ये भी मारिया से शादी करना चाहता है, लेकिन बस मारिया के पैसों के लिए। दोस्तों, लेडी स्नियरवेल के ड्रेसिंग रूम में बहुत सारे गॉसिप मॉन्गर्स मौजूद रहते हैं और वहीं पर मारिया भी होती है। लेकिन जब सभी लोग चार्ल्स की फाइनेंशियल प्रॉब्लम और उसके कर्ज के बारे में बात करने लगते हैं तो मारिया वहां से चली जाती है, क्योंकि उसको अच्छा नहीं लगता कि उसके फियांसे के बारे में कोई इस तरह से बात करे और उसको इस बात का दुख भी होता है कि चार्ल्स ने कर्ज ले रखे हैं। दोस्तों, हमें अगले सीन में दिखाया जाता है सर पीटर डीजल, जो कि अपने एक विश्वास पात्र नौकर मिस्टर रॉली के साथ बैठकर बातें कर रहे होते हैं। दोस्तों, मैं आपको बता दूं कि ये सर पीटर पूरी लाइफ बैचलर रहे हैं, यानी कि अपने पूरे जीवन इन्होंने शादी नहीं की। लेकिन अभी करीब सात महीनों पहले इन्होंने अपने उम्र से बहुत कम उम्र की औरत के साथ शादी की है, जिसे लेडी डीजल कहा गया है। सर पीटर और लेडी डीजल के बीच हमेशा कोई ना कोई आर्गुमेंट हुआ रहता है और दोनों किसी न किसी बात पर हमेशा लड़ते रहते हैं। सर पीटर को लगता है कि हमेशा उनकी वाइफ की गलती रहती है, क्योंकि सर पीटर अपनी वाइफ से उम्र में ज़्यादा हैं और उनको लाइफ के बारे में ज़्यादा एक्सपीरियंस है। सर पीटर को लगता है कि ज़रूर उनकी वाइफ के ऊपर लेडीज नियरवेल का बुरा प्रभाव है, इसीलिए वो हमेशा झगड़ती रहती है। सर पीटर की एक और भी प्रॉब्लम है, उनकी भतीजी मारिया। एक्चुअली दोस्तों, मारिया के पेरेंट्स के डेथ के बाद सर पीटर ने ही मारिया को पाला है और उनके पास इस बात की जिम्मेदारी है कि वो मारिया की शादी किसी अच्छे इंसान से करवाएं।
लेकिन वो अभी दोनों सरफेस ब्रदर्स में कंफ्यूज हैं, क्योंकि किसी टाइम पर सर पीटर ने इन दोनों भाइयों की गार्जियनशिप की थी। उनको ऐसा लगता है कि ये जो बड़ा भाई जोसेफ है वो अच्छा इंसान है और ये जो छोटा भाई चार्ल्स है उसका बिहेवियर ठीक नहीं है और उसका फ्यूचर भी बेहतर नहीं दिखता। लेकिन सर पीटर इस बात से परेशान है कि उनकी भतीजी मारिया जोसेफ से शादी नहीं करना चाहती, बल्कि वो चार्ल्स को पसंद करती है, जबकि चार्ल्स एक बुरा इंसान है। लेकिन दोस्तों, सर पीटर का नौकर मिस्टर रावली उनकी बात से डिसएग्री होता है। वो कहता है कि भले चार्ल्स ने अभी कर्ज ले रखे हों, लेकिन मुझे ऐसा लगता है कि आगे चलकर वो एक बेहतर इंसान बनेगा। बल्कि मुझे ऐसा लगता है कि जोसेफ अच्छा इंसान बनने का दिखावा करता है। इसके बाद दोस्तों रावली सर पीटर को बताता है कि आपके पुराने दोस्त सर ओलिवर सरफेस 16 सालों के बाद इंग्लैंड वापस आए हैं अपने ईस्ट इंडीज के बिजनेस ट्रिप को खत्म करने के बाद। अब दोस्तों सेकेंड एक्ट की शुरुआत होती है सर पीटर और लेडी टीजल के झगड़े के साथ। लेडी टीजल सर पीटर से ज़्यादा पैसों की डिमांड करती हैं क्योंकि उन्हें अपने लिए कुछ लग्जरी सामान खरीदने थे। लेडी डीजल की इस डिमांड पर सर पीटर कहते हैं कि शादी से पहले तुम्हारी लाइफ बहुत ही ज़्यादा सिंपल थी, यानी कि तुम्हारे घर वालों ने कभी तुम्हारे ऊपर इतने पैसे खर्च नहीं किए जितने पैसों की डिमांड तुम मुझसे कर रही हो। सर पीटर की ये बात सुनकर लेडी टीजल गुस्सा हो जाती हैं और सर पीटर से कहती हैं कि मुझे बहुत ही अच्छे से याद है मेरी उस बोरिंग लाइफ के बारे में, इसलिए आप मुझे वो सब मत याद दिलाइए। इतना कहते ही लेडी टीजल गुस्से में वहां से चली जाती है। लेडी टीजल के जाने के बाद सर पीटर मुस्कुराते हैं और कहते हैं कि भले ही टीजल मुझसे झगड़ती है, लेकिन वो गुस्से में बहुत ही अट्रैक्टिव लगती है। अब दोस्तों सर पीटर से लड़ाई करने के बाद लेडी टीजल लेडी स्नियरवेल के घर पर पहुंचती हैं। लेडी स्नियरवेल के घर में गॉसिप चल रही थी। लेडी टीजल भी उनको ज्वाइन करती है, लेकिन सर पीटर और मारिया को ये बात अजीब लगती है कि लेडी टीजल को भी अब इंटरेस्ट आ रहा है दूसरों के बारे में गॉसिप करने में, और अब वो भी लेडीज नियरवेल की तरह होने लगी हैं। अब दोस्तों जोसेफ मारिया से मिलने के लिए आता है और मारिया को अकेला देखकर जोसेफ उसको कन्विंस करने लगता है और कहता है कि मारिया तुम मुझसे शादी कर लो क्योंकि मैं तुम्हारे लिए एक आइडियल हस्बैंड बनूंगा। लेकिन मारिया जोसेफ को मना कर देती है और कहती है कि टाउन में ये बात चल रही है कि चार्ल्स एक अच्छा इंसान नहीं है, इसलिए मुझे उससे शादी नहीं करनी चाहिए। लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि अगर चार्ल्स एक अच्छा इंसान नहीं है तो मुझे उसके भाई से शादी कर लेनी चाहिए, इसलिए अगर मेरी शादी चार्ल्स से नहीं हो रही है तो मैं उसके भाई यानी कि तुमसे भी शादी नहीं करूंगी। अब दोस्तों मैं आपको जोसेफ और लेडी टीजल के एक सीक्रेट के बारे में बता रहा हूँ। दरअसल लेडी टीजल और जोसेफ का अफेयर चल रहा है, लेकिन इस बात की खबर किसी को भी नहीं है। केवल जोसेफ का भाई चार्ल्स इस बात को जानता है और जोसेफ मारिया को शादी के लिए सिर्फ इसलिए कन्विंस कर रहा है ताकि शादी के बाद मारिया का पैसा जोसेफ को मिल सके। अब दोस्तों जोसेफ मारिया को कन्विंस करने की बहुत कोशिश करता है, यहाँ तक कि वो अपने घुटनों पर भी आ जाता है और उसी टाइम लेडी टीजल वहां पर आ जाती हैं। वो जब देखती हैं कि उनका लवर जोसेफ मारिया के आगे घुटनों के बल बैठा हुआ है तो वो जोसेफ पर गुस्सा करती हैं और मारिया को तुरंत वहाँ से भेज देती हैं। अब दोस्तों मारिया के वहाँ से जाने के बाद जोसेफ लेडी डीजल को कन्विंस करने लगता है। वो उनको एक्सप्लेन करता है कि जैसा लेडी डीजल सोच रही हैं वैसा बिल्कुल भी नहीं है। जोसेफ लेडी डीजल को सेड्यूस करता है और उनको बोलता है कि मैं गलती से अपने घुटनों पर आ गया था, लेकिन मेरा इरादा वैसा कुछ भी नहीं था, बल्कि मैं तो तुमसे प्यार करता हूँ। जोसेफ के बहुत समझाने के बाद भी लेडी डीजल उस पर भरोसा नहीं करती। अब दोस्तों राउली सर ओलिवर को सर पीटर के घर पर लेकर आता है। दोनों एक दूसरे से मिलकर बहुत खुश होते हैं। अब दोस्तों मैं आपको बता दूं कि ये जो सर ओलिवर हैं वो चार्ल्स और जोसेफ दोनों भाइयों के अंकल हैं और ये दोनों भाई सर ओलिवर की संपत्ति के वारिस भी हैं। अब दोस्तों सर पीटर सर ओलिवर से जोसेफ और चार्ल्स के बारे में बताते हैं। सर पीटर सर ओलिवर से कहते हैं कि जोसेफ एक अच्छा इंसान है, लेकिन चार्ल्स का कैरेक्टर कुछ ठीक नहीं है। जोसेफ की तारीफ सुनकर सर ओलिवर को अच्छा लगता है, लेकिन वो कहते हैं कि उन दोनों भाइयों में से कोई एक मेरी संपत्ति का वारिस बनेगा और मैं अपनी संपत्ति उसी को दूंगा जो डिजर्विंग होगा। इसलिए वो कहते हैं कि मैं खुद उन दोनों भाइयों का टेस्ट लूंगा और इस टेस्ट में जो पास होगा मैं उसी को अपनी संपत्ति दूंगा। दोस्तों सर ओलिवर जानते थे कि जोसेफ और चार्ल्स दोनों ही उनको आसानी से नहीं पहचान पाएंगे, क्योंकि सर ओलिवर की मुलाकात उन दोनों भाइयों से करीब 16 साल बाद होगी और 16 साल पहले वो दोनों भाई बहुत छोटे थे। वो कहते हैं कि मैं उन दोनों से मिलने के लिए अपना भेष बदल कर जाऊंगा। मैं अपने छोटे भतीजे चार्ल्स से एक मनी लेंडर बन के मिलूंगा जिसका नाम होगा मिस्टर प्रीमियम, और मिस्टर प्रीमियम बनकर मैं ये चेक करूंगा कि आखिर चार्ल्स कितना खर्चीला है। इसके बाद वो कहते हैं कि मैं अपने बड़े भतीजे जोसेफ से मिलने के लिए एक पुअर रिलेटिव बन के जाऊंगा ताकि मैं उससे कुछ चैरिटी मांग सकूं, यानी कि मदद के तौर पर कुछ पैसे। अब दोस्तों राउली सर ओलिवर की मुलाकात दो मनी लेंडर से करवाता है। ये दोनों ही मनी लेंडर्स सर ओलिवर के साथ जाएंगे चार्ल्स से मिलने के लिए। उधर दोस्तों सर पीटर और मारिया के बीच आर्गूमेंट्स हो जाते हैं। मारिया सर पीटर से कहती है कि आप चाहते हैं मेरी शादी जोसेफ से हो जाए, लेकिन मैं आपकी बात नहीं मानूंगी, मुझे जोसेफ से शादी नहीं करनी है। इतना कहने के बाद मारिया वहां से चली जाती है और लेडी टीजल कमरे में आती हैं। सर पीटर लेडी टीजल से कहते हैं कि हमें इस तरह से लड़ाई नहीं करनी चाहिए, क्योंकि टाउन में हमारे बारे में भी बहुत सारी गॉसिप्स होती हैं कि हम दोनों हमेशा लड़ते रहते हैं। ये बात दोस्तों लेडी टीजल को भी अच्छी लगती है कि हम दोनों को नहीं लड़ना चाहिए, लेकिन तभी सर पीटर कहते हैं कि हर बार लड़ाई तुम्हारी वजह से ही होती है। अब दोस्तों इतना सुनते ही लेडी डीजल दोबारा से गुस्सा हो जाती है और फिर उन दोनों के बीच लड़ाई स्टार्ट हो जाती है। अब दोस्तों इस झगड़े के बीच सर पीटर लेडी डीजल से कहते हैं कि मुझे पता है कि तुम्हारा अफेयर चल रहा है चार्ल्स के साथ, और इस बात को लेडीज नियरपेल और उनके एक आदमी स्नेक ने पूरे टाउन में फैला दी है। दोस्तों इतना सुनते ही लेडी डीजल गुस्सा हो जाती है और कहती हैं कि ऐसा कुछ भी नहीं है। इतना कहने के बाद वो वहां से चली जाती हैं। अब दोस्तों सर ओलिवर मिस्टर प्रीमियम बनकर चार्ल्स के घर पर पहुंचते हैं, जहां पर वो शराब पी रहा था और अपने दोस्तों के साथ कार्ड्स खेल रहा था। जब चार्ल्स को पता चलता है कि मिस्टर प्रीमियम एक मनी लेंडर है तो वो उनसे कर्ज मांगता है और कहता है कि आप मुझे कुछ पैसे उधार दे दीजिए। सर ओलिवर यानी कि मिस्टर प्रीमियम चार्ल्स से कहते हैं कि तुम पैसों के बदले में मुझे क्या दे सकते हो। चार्ल्स कहता है कि मैंने अपनी सारी प्रॉपर्टी बेच दी है, लेकिन मेरे एक अंकल हैं सर ओलिवर, उनकी प्रॉपर्टी मुझे मिलने वाली है। जैसे ही उनकी प्रॉपर्टी मुझे मिलेगी मैं तुम्हारा पैसा चुका दूंगा। चार्ल्स की बात सुनकर मिस्टर प्रीमियम कहते हैं कि पैसों के बदले में तुम्हें मुझे कुछ तो देना ही पड़ेगा। इस पर चार्ल्स कहता है कि मेरे पास मेरी फैमिली की कुछ पुरानी तस्वीरें हैं, मैं वो आपको बेच सकता हूँ। चार्ल्स की बातें सुनकर मिस्टर प्रीमियम यानी कि सर ओलिवर एकदम शॉक्ड रह जाते हैं। वो सोचते हैं कि चार्ल्स कितना बिगड़ गया है, वो भी इस हद तक कि वो अपनी फैमिली की पुरानी तस्वीरों को भी बेचना चाहता है। मिस्टर प्रीमियम कहते हैं कि ठीक है, मैं वो भी लेने के लिए तैयार हूँ। मिस्टर प्रीमियम एक तस्वीर की तरफ इशारा करते हुए चार्ल्स से कहते हैं कि मुझे वो तस्वीर चाहिए। इस पर चार्ल्स कहता है कि मैं ये तस्वीर आपको नहीं बेच सकता, क्योंकि ये तस्वीर मेरे अंकल सर ओलिवर की है और मैं उनकी तस्वीर नहीं बेच सकता हूँ। ये चीज़ सुनकर सर ओलिवर को अच्छा लगता है कि चार्ल्स भले ही कितना खर्चीला हो, लेकिन वो मेरी इज्जत करता है। अब दोस्तों नेक्स्ट सीन में ये दिखाता है कि लेडी डीजल आती हैं जोसेफ से मिलने के लिए उसके घर पर। वो जोसेफ से अपने और सर पीटर के फाइट के बारे में बताती हैं। लेडी डीजल भले ही जोसेफ से मिलने के लिए उसके पास आई हैं, लेकिन वो अभी भी श्योर नहीं है और वो इस बात से कंफ्यूज हैं कि उनको अपना अफेयर जोसेफ के साथ आगे रखना चाहिए या नहीं। तभी दोस्तों वहाँ पर सर पीटर आ जाते हैं। लेडी डीजल घबराकर जोसेफ के घर में पर्दे के पीछे छिप जाती हैं। सर पीटर जोसेफ से कहते हैं कि जोसेफ, मुझे पता है कि तुम मारिया के लिए एक सुटेबल मैच हो, लेकिन तुम्हारा भाई चार्ल्स उड़ाऊ किस्म का है और उसका अफेयर मेरी वाइफ के साथ भी चल रहा है, जिसकी वजह से मेरी वाइफ हमेशा मुझसे आर्गुमेंट करती है। लेकिन मैं सोच रहा हूँ कि जल्दी ही मैं अपनी वाइफ को इन सारी चीज़ों से आज़ाद कर दूंगा। उसे मैं फुल फ्रीडम दे दूंगा कि वो जैसे चाहे अपनी लाइफ को जी सकती है। ऐसा करने से कम से कम हम दोनों के बीच के झगड़े तो बंद हो जाएंगे। इसके बाद सर पीटर जोसेफ से कहते हैं कि मैं जानता हूं कि तुम भी मेरी भतीजी मारिया से शादी करना चाहते हो। ये सुनने के बाद जोसेफ सर पीटर को शांत करवाने लगता है, क्योंकि वो जानता था कि लेडी टीजल यहीं पर छुपी हुई है और अगर लेडी टीजल ये बात सुन लेंगी कि जोसेफ मारिया से शादी करना चाहता है तो वो दोबारा से जोसेफ से नाराज हो जाएंगी। तभी वहाँ पर चार्ल्स आ जाता है। सर पीटर जोसेफ से कहते हैं कि मैं तुम्हारे कमरे में ही छुप जाता हूँ, तुम अपने भाई से बात करो ताकि उसके और मेरी वाइफ लेडी टीजल के अफेयर के बारे में पता चल सके। सर पीटर जिस जगह पर छिपने के लिए जा रहे थे उसी जगह पर लेडी टीजल भी छिपी हुई थी, इसलिए जोसेफ सर पीटर को कहीं और छिपा देता है। चार्ल्स जैसे ही अंदर आता है, जोसेफ उससे कहता है कि मुझे पता चला है कि तुम्हारा अफेयर लेडी डीजल के साथ चल रहा है। इस पर चार्ल्स जोसेफ से कहता है कि मेरा अफेयर तो लेडी डीजल के साथ कभी नहीं था, बल्कि उनका अफेयर तो तुम्हारे साथ काफी लंबे समय से चल रहा है। इतना सुनते ही जोसेफ अपने भाई चार्ल्स को चुप करवाता है और कहता है कि सर पीटर यहीं पर छुपे हुए हैं और हमारी सारी बातें सुन रहे हैं। इतना सुनते ही सर पीटर बाहर आ जाते हैं, क्योंकि अब उनको सच्चाई का पता चल चुका था। ये सब पता चलने के बाद जोसेफ टेंशन में आ जाता है। वो थोड़ी देर के लिए कमरे से बाहर जाता है। इस पर सर पीटर चार्ल्स से कहते हैं कि इस कमरे में कोई और भी छिपा हुआ है। जब वो लोग पर्दा हटाते हैं तो पर्दे के पीछे से लेडी टीजल निकलती हैं। तभी जोसेफ दोबारा से कमरे में आता है और सब कुछ ठीक करने की कोशिश करता है। वो एक्सक्यूज देने लगता है, लेकिन तभी लेडी टीजल अपने हस्बैंड सर पीटर को सारी सच्चाई बता देती हैं। लेडी टीजल सर पीटर से कहती हैं कि मैंने आपको धोखा दिया, मेरा जोसेफ के साथ अफेयर था, लेकिन अब मैं जान चुकी हूँ कि जोसेफ एक ढोंगी और झूठा किस्म का व्यक्ति है। इसके आगे लेडी टीजल कहती हैं कि अगर इस बात का पता ना चलता तब भी मैं आपके साथ अच्छा व्यवहार करती और मैं आपको आगे धोखा ना देती, क्योंकि मैंने सब कुछ छिपकर सुना था कि आपने जोसेफ से मेरे बारे में कितनी पोलाइटली तरीके से बात किया। इतना कहने के बाद सब लोग वहां से चले जाते हैं। अब दोस्तों सर ओलिवर जोसेफ से मिलने के लिए जाते हैं उसके एक रिश्तेदार बनकर, यानी कि मिस्टर स्टैनली बनकर चैरिटी मांगने के लिए। पहले तो जोसेफ बहुत ही पोलाइटली उनसे बात करता है, लेकिन उसके बाद कहता है कि मैं चैरिटी तो देना चाहता हूँ, लेकिन मेरे पास पैसे नहीं हैं और पता नहीं कहाँ से लोगों ने ये अफवाह फैला दी है कि मेरे अंकल सर ओलिवर की प्रॉपर्टी मुझे मिलने वाली है, लेकिन ये सब बातें बिल्कुल भी झूठ हैं। मेरे अंकल की मुझे कोई प्रॉपर्टी नहीं मिलने वाली है। ये चीज़ सुनकर सर ओलिवर यानी कि मिस्टर स्टैनली को बहुत बुरा लगता है। वो सोचते हैं कि ये जोसेफ कितना झूठा है और वहीं पर सर ओलिवर ये डिसाइड करते हैं कि वो अपने प्रॉपर्टी का कोई भी हिस्सा जोसेफ को नहीं देंगे, बल्कि वो अपनी प्रॉपर्टी अब चार्ल्स को ही देंगे। सर ओलिवर के जाने के बाद राउली आता है जोसेफ से मिलने के लिए और कहता है कि तुम्हारे uncle sir Oliver East Indies से लौट आए हैं और वो जल्दी ही तुमसे मिलेंगे। ये सुनते ही जोसेफ और भी ज़्यादा परेशान हो जाता है। वो सोचता है कि मैं ऑलरेडी इतना परेशान हूँ और अब मेरे अंकल भी इसी टाइम पर आ गए हैं। उधर दोस्तों सर पीटर के घर पर गॉसिप मॉन्गर्स यानी कि टाउन के गॉसिप करने वाले लोग आकर खड़े हो जाते हैं। सर पीटर के सर्वेंट्स उन लोगों को घर में नहीं आने देते, इसलिए वो लोग एंट्रेंस पर ही खड़े होकर सुन रहे थे। सभी लोग ये जानना चाहते थे कि आखिर सर पीटर और लेडी टीजल के बीच में क्या हुआ है। कुछ लोग ये बातें कर रहे थे कि सर पीटर ने लेडी टीजल को चार्ल्स के साथ पकड़ लिया, तो कुछ लोगों ने ये बातें की कि चार्ल्स के साथ नहीं बल्कि लेडी टीजल तो जोसेफ के साथ पकड़ी गई हैं। सभी लोग यहाँ तक सोचते हैं कि हो सकता है लेडी टीजल और सर पीटर के बीच में लड़ाई हो रही हो और उन दोनों को चोट भी आई होगी। सर पीटर गुस्से में बाहर आते हैं और सभी से कहते हैं कि क्या तमाशा हो रहा है, भागो यहाँ से। तभी दोस्तों वहाँ पर सर ओलिवर और रॉली आ जाते हैं। सर पीटर से कहते हैं कि हमें अभी दोनों भाइयों जोसेफ और चार्ल्स से मिलना है, इसलिए हमें उनके घर पर चलना चाहिए। इसके बाद दोस्तों रॉली सर पीटर से कहता है कि आप अपनी वाइफ लेडी टीजल को माफ़ कर दीजिए, उन्होंने जो भी किया है, क्योंकि उनको अब अपनी गलती पर पछतावा हो रहा है और मुझे उम्मीद है कि अब इन फ्यूचर वो ऐसी कोई गलती नहीं करेंगे। राउली की बात सुनकर सर पीटर अपनी वाइफ लेडी टीजल को माफ कर देते हैं। उधर दोस्तों लेडीज नियरवेल जोसेफ के घर पे आकर उससे कंप्लेन करती हैं। वो जोसेफ से कहती हैं कि मैंने इतना अच्छा प्लान बनाया था मारिया और चार्ल्स को अलग करने के लिए, लेकिन तुम्हारी वजह से सारा प्लान फेल हो गया और अब तुम्हारा और लेडी टीजल का अफेयर भी पकड़ा गया। इस पर जोसेफ कहता है कि तुम्हारे पास अभी भी चांस है कि तुम मारिया और चार्ल्स का रिश्ता बिगाड़ सकती हो। वो कहता है कि तुम अपने नौकर स्नैक से बोलो कि इस बात की अफवाह फैला दे कि चार्ल्स ने तुमसे शादी करने की इच्छा जताई थी और वो अंदर ही अंदर तुम्हें भी पसंद करता है।
और इस अफवाह से मारिया और चार्ल्स का रिश्ता बिगड़ जाएगा। अब दोस्तों सर ओलिवर और चार्ल्स दोनों जोसेफ के घर पर पहुंचते हैं। लेडीज नियरवेल दूसरे कमरे में जाकर छुप जाती है। अब दोनों भाई चार्ल्स और जोसेफ अपने अंकल सर ओलिवर के सामने अच्छा इंप्रेशन दिखाने की कोशिश करते हैं। तभी वहां पर sir Peter, lady Teazle, Rowley और मारिया भी आ जाते हैं। वो लोग इन दोनों भाइयों चार्ल्स और जोसेफ को बताते हैं कि मिस्टर स्टैनली और मिस्टर प्रीमियम तुम्हारे अंकल ही थे। ये बात सुनते ही दोनों बहुत शर्मिंदा हो जाते हैं। जोसेफ अलग अलग एक्सक्यूज देने लगता है अपनी गलतियों को छुपाने के लिए, लेकिन चार्ल्स सीधे माफी मांग लेता है क्योंकि उसने अपनी फैमिली की तस्वीरों को बेचा था। उन दोनों की बातें सुनकर सर ओलिवर कहते हैं कि मैं चार्ल्स को माफ कर दे रहा हूँ, लेकिन मैं जोसेफ को माफ नहीं करूंगा क्योंकि ये एक ढोंगी है। लेडी टीजल कहती हैं कि चार्ल्स मारिया के लिए अच्छा रहेगा। इस पर मारिया कहती है कि मैं जानती हूँ कि चार्ल्स एक अच्छा इंसान है, लेकिन मुझे ये भी पता चला है कि चार्ल्स का एंगेजमेंट किसी और के साथ हो गया है। ये सब सुनते ही चार्ल्स बिल्कुल शॉक्ड रह जाता है और सोचता है कि आखिर मैंने किसी से एंगेजमेंट कब की है। तभी दोस्तों लेडीज नियरवेल पर्दे के पीछे से आती है और कहती है कि चार्ल्स का एंगेजमेंट मुझसे हुआ है। यहाँ पर दोस्तों राउली सच को सामने लेकर आता है। राउली स्नेक को सबके सामने पेश करता है और उससे कहता है कि तुम बताओ कि आखिर सच क्या है। इस पर स्नेक बताता है कि लेडीज नियरवेल ने मुझे पैसे दिए थे इस बात की अफवाह फैलाने के लिए कि उनका एंगेजमेंट चार्ल्स के साथ हो गया है। लेकिन दोस्तों उधर राउली ने इस सच को सामने लाने के लिए स्नेक को डबल पैसे दिए थे। सच्चाई सामने आते ही लेडीज नियरवेल वहां से भाग जाती है। जोसेफ भी लेडीज नियरवेल के पीछे पीछे भागता है। इसके बाद दोस्तों चार्ल्स और मारिया की शादी करवा दी जाती है। सर ओलिवर अपनी सारी संपत्ति चार्ल्स को दे देते हैं और यहाँ पर हमारा ये प्ले एंड हो जाता है।